दिल्ली में ठंड से फिलहाल कोई राहत मिलने के आसार नहीं है। देश की राजधानी दिल्ली में लोगों को कड़ाके की ठंड का सामना करना पड़ रहा है। ठंड के साथ साथ दिल्ली में कोहरे ने भी परेशानियां बढ़ा दी हैं। दिल्ली वासियों को कोहरे की वजह से कई परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। ऐसे में बुधवार को दिल्ली में न्यूनतम तापमान 8 डिग्री सेल्सियस और अधिकतम तापमान 22 डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है। वहीं दिल्ली वासियों को दोपहर में धूप निकलने से थोड़ी राहत जरूर मिलेगी, पर शाम के बाद कोहरे और ठंड का असर फिर से दिल्ली पर पड़ता हुआ दिखेगा। ऐसे में दिल्ली में मंगलवार को तेज धूप नहीं निकली। हालांकि बुधवार को मौसम साफ रहने का अनुमान व्यक्त किया गया है। वहीं मंगलवार को पूरे दिन आसमान में हल्के बादल छाए रहे और दिल्ली में आज हवा की गति धीमी रहने की भी संभावना है। वहीं शाम के वक्त हल्के फुल्के बादल देखे जा सकेंगे और आने वाले दिनों में दिल्ली में ठंड काफी बढ़ने की संभावना है। अनुमान है कि इस सप्ताह के अंत तक न्यूनतम तापमान में काफी गिरावट आ सकती है। ऐसे में मंगलवार को दिल्ली में प्रदूषण स्तर एक बार फिर खराब हुआ था। दिल्ली का एक्यूआई तीन सौ सत्तावन यानी कि रेड जोन में चला गया। वहीं नोएडा का एक्यूआई दो सौ उन्नीस यानी ऑरेंज जोन में था। वहीं ग्रेटर नोएडा का एक्यूआई एक सौ अट्ठासी से बढ़कर दो सौ अड़तीस हो चुका है और इन सब में सबसे ज्यादा प्रदूषित गाजियाबाद रही, जहां पर एक्यूआई तीन सौ के करीब रहा।